नमस्कार। कक्षा छः एक्सरसाइज तीन पॉइंट चार क्वेश्चन नंबर एक का डी भाग हम करने जा रहे हैं। इसमें हमें दो संख्याओं का सार्व गुणनखंड यानी कि कॉमन फैक्टर निकालना है। तो आइए देखते हैं इसका डी भाग। हमें संख्याएँ दी गई हैं छप्पन और 120। तो सबसे पहले हम बच्चे देखते हैं छप्पन के सार्वगुणनखंड और इधर हम देखेंगे 120 के गुणनखंड। सॉरी, हम देखेंगे छप्पन के गुणनखंड। तो देखिए सबसे पहले एक के पहाड़े में छप्पन आता है, एक गुना छप्पन। दो के पहाड़े में भी छप्पन आता है, अट्ठाईस दूनी छप्पन। ये पहाड़े याद होंगे तो और आसानी से कर पाएंगे। तीन के पहाड़े में देखिए अठारह तीय चौवन होता है और उन्नीस तीय सत्तावन। तो अठारह और उन्नीस के बीच में छप्पन जो है तीन के पहाड़े में नहीं आता है। चार के पहाड़े में छप्पन आता है, चौदह चौके छप्पन। पाँच के पहाड़े में छप्पन नहीं आता क्योंकि पीछे छः है। सात के पहाड़े में, सॉरी छः के पहाड़े में भी छप्पन नहीं आता, छः नाई चौवन, छः दस साठ, छप्पन नहीं आता। सात के पहाड़े में छप्पन आता है, सात आठे छप्पन। आठ के पहाड़े में आता है, आठ हमने लिख लिया। नौ दस ग्यारह बारह तेरह के पहाड़े में छप्पन नहीं आता, चौदह हमने लिख लिया। पंद्रह से लेकर सताईस तक किसी पहाड़े में छप्पन नहीं आता, अट्ठाईस हमने लिख लिया और छप्पन हमने लिख लिया। तो इनके अलावा और किसी भी पहाड़े में छप्पन नहीं आता है। तो देखिए बच्चों छप्पन के गुणनखंड, सॉरी छप्पन के गुणनखंड ये हो जाएंगे एक, दो, चार, सात, आठ, चौदह, अट्ठाईस और छप्पन, अट्ठाईस, छप्पन। इसी प्रकार से बच्चों हम निकालेंगे 120 के गुणनखंड। ठीक है जी, आइए देखते हैं 120 के गुणनखंड। हम सबसे पहले यह एक के पहाड़े में जाएगा, एक गुना एक सौ बीस एक सौ बीस होता है। दो के पहाड़े में भी 120 जाता है, साठ दूना 120। ठीक है जी। तीन के पहाड़े में भी 120 जाता है, तीन चौके बारह होता है ना, तो चालीस दिया 120। चार के पहाड़े में भी जाता है, तीस चौके 120। पाँच के पहाड़े में भी जाता है, चौबीस पंजे एक सौ बीस। छः के पहाड़े में भी जाता है, बीस छिका एक सौ बीस। सात के पहाड़े में 120 नहीं आता। आठ के पहाड़े में 120 आता है, पंद्रह आठ एक सौ बीस। नौ के पहाड़े में नहीं जाता, दस के पहाड़े में जाता है, बारह दह एक सौ बीस। और बाकी जो ये पहाड़ हैं इन सब के पहाड़ों में भी 120 आते हैं, इनको हम लिख चुके हैं। तो इतने सारे पहाड़ों में 120 आता है, तो ये सारे ही 120 के क्या हैं, गुणनखंड हैं। तो आइए हम इनको एक एक करके लिखते हैं। 120 के गुणनखंड। ये होंगे, देखिए यहाँ से शुरू हो जाइए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, आठ, दस, बारह, पंद्रह, बीस, चौबीस, तीस, चालीस, साठ और एक सौ बीस। चालीस, साठ, एक सौ बीस। हमें निकालना क्या है बच्चों? सार्व गुणनखंड निकालना है। सार्व गुणनखंड का मतलब क्या है? जो कॉमन गुणनखंड है, जो दोनों में है, जो छप्पन के भी गुणनखंड होंगे और 120 के भी। देखो यहाँ ध्यान से बच्चों, हम धीरे धीरे करेंगे। देखो एक ऊपर भी है, एक नीचे भी है, तो यह है सार्व गुणनखंड है एक। देखिए दो ऊपर भी है, दो नीचे भी है, चार ऊपर है, चार नीचे भी है, तीन नीचे लेकिन ऊपर नहीं है, तो यह सार्व नहीं होगा। सात ऊपर है लेकिन नीचे नहीं है, आठ ऊपर है, आठ नीचे भी है, आठ ऊपर भी है और नीचे भी है, चौदह ऊपर है लेकिन नीचे नहीं है, अट्ठाईस ऊपर है लेकिन नीचे नहीं है, छप्पन ऊपर है लेकिन नीचे नहीं है, छः नीचे है ऊपर नहीं है, दस नीचे है ऊपर नहीं है, बारह नीचे है ऊपर नहीं है, पंद्रह नीचे है ऊपर नहीं है, बीस नीचे है ऊपर नहीं है, चौबीस भी ऊपर नहीं है, तीस भी ऊपर नहीं है, चालीस भी ऊपर नहीं है, साठ भी ऊपर नहीं है, एक सौ बीस भी ऊपर नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ बच्चों? छप्पन और एक सौ बीस के सार्व गुणनखंड कौन कौन से आ गए? एक, दो, चार और आठ। यानी ये चार नंबर ऐसे हैं जिनके पहाड़े में छप्पन भी आता है और 120 भी आता है। यही छप्पन और 120 के सार्व गुणनखंड हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको समझ आया होगा। धन्यवाद।